घर की छत पर अगर पीपल आ जाए तो क्या करें? अक्सर ऐसा देखा जाता है कि पीपल का पेड़ जिसकी पूजा की जाती है, वो अचानक से कभी भी आ जाता है। अगर घर की दीवारों पर पीपल का पौधा उगाए तो उसकी पूजा कर तुरंत गमले में लगा देना चाहिए। कभी भी इसकी जड़ों को काटने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि इसकी जड़ों में तीनों देवताओं का वास होता है। वास्तुशास्त्र बताता है कि पीपल के पेड़ में देवी देवता रहते हैं, इसलिए दिन और रात हर दिन धार्मिक रूप से इसकी पूजा की जानी चाहिए। पूजा करने वाले व्यक्ति को जीवन में तपस्या से बचना चाहिए। यही कारण है कि सलाह दी जाती है कि पीपल का पेड़ अपने घर में नहीं लगाना चाहिए। अगर ये अपने आप बढ़ जाता है तो इसके अस्तित्व का अनादर ना करे। इसे एक बर्तन में स्थानांतरित कर दीजिए और धार्मिक रूप से पूजा कीजिए। आइए जानते हैं कि यदि घर की छत पर पीपल का पेड़ आने लगे तो उस वक्त क्या करना चाहिए। दोस्तों, क्या आपने ग्लाइफोसेट का नाम सुना है? आपने यदि ग्लाइफोसेट नाम नहीं सुना है तो आपकी जानकारी लिए ये जान लीजिए कि ये एक केमिकल है जिसका प्रयोग अक्सर उन जंगली पेड़ों को जड़ से खत्म करने के लिए किया जाता है जो अपने आप ही कहीं भी उग जाते हैं। एक और प्रचलित मिथक ये है कि पीपल के पेड़ को भूतों और आत्माओं का निवास माना जाता है। इस विश्वास में कोई सच्चाई नहीं है। ये सिर्फ लोगों का मनोविज्ञान और धार्मिक कट्टरपंथियों द्वारा बनाई गई वर्जना है। पीपल सभी अर्थों में एक बहुत ही पवित्र और शुभ वृक्ष है। बौद्धों का आशीर्वाद है। आमतौर पर पीपल के रूप में कहा जाता है, पेड़ों को बौद्धों द्वारा ज्ञान के पवित्र वृक्ष या बोध ट्री के रूप में जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि एक छायादार पेड़ के नीचे राजकुमार गौतम ने सात साल कर बैठकर ध्यान किया। जैसे ही गौतम ने ध्यान किया और भौतिकवादी दुनिया से हट गए, उनकी मां को उनकी चिंता होने लगी। अपने बेटे को सामान्य स्थिति में लौटाने के लिए उसने बो ट्री को नष्ट करने की मांग की। फिर गौतम को अत्यधिक अवसाद में डाल दिया और वो अपने पसंदीदा पेड़ को देखकर बेहोश हो गए। उसे पुनर्जीवित किया गया और उसने पेड़ के टूटे हुए तने पर दूध के सौ जार डाल दिए। उसने कसम खाई कि अगर पेड़ का कायाकल्प नहीं हुआ तो वो मर जाएगा। इस पर पेड़ जोर से बढ़ता गया और अपने मूल आकार को बरकरार रखा।
यही कारण है कि बौद्ध धर्म में बोध ट्री को आज भी बौद्ध और हिंदू दुनिया में पवित्र माना जाता है। पीपल को उखाड़े नहीं, पीपल के पेड़ को नहीं उखाड़ना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। अगर किसी विशेष परिस्थिति में इसे काटना हो तो पहले उसकी पूजा करें। इसे रविवार के दिन ही तोड़ना चाहिए। इमारत की दीवार में उगने वाले पौधे को हटाने का एक सबसे सस्ता तरीका है नमक करना होगा जिसमें इसकी जड़ें हैं। घर पर पेड़ लगाने के फायदे और नुकसान। ये सुझाव है कि घर में कभी भी पीपल का पेड़ नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इससे कई समस्याएं आती है। हालांकि पीपल के पेड़ की पूजा इसलिए की जाती है क्योंकि कहा जाता है कि इसमें देवताओं का वास होता है, लेकिन इसे वास्तुशास्त्र के अनुसार उचित नहीं माना जाता है। इसलिए घर में पीपल के पेड़ को नहीं उगने देना चाहिए। यदि ये स्वाभाविक रूप से बढ़ता है तो इसे सावधानी से उखाड़कर कहीं और लगाया जाना चाहिए, जब ये सिर्फ एक पौधा हो। पूजा करने के बाद इसे किसी मंदिर में रख दे। पीपल के पेड़ को काटने से बचे, क्योंकि इससे जीवन में नकारात्मकता आती है। पीपल के पेड़ को काटने से दाम्पत्य जीवन में भी परेशानी हो सकती है और बच्चों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। शास्त्रों के अनुसार पीपल के पेड़ को काटने से पितरों को पीड़ा होती है। शनिवार के दिन पीपल के पेड़ का स्थान बदल दे तो बेहतर माना जाता है। कारण ये है कि अगर घर में पीपल का पेड़ हो तो परिवार के सदस्यों को आए दिन परेशानियों का सामना करना पड़ता है और ये उनकी प्रगति में बाधक का काम करता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेज को लाइक करना मत भूलिएगा।